अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, I hope कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है इसमें हम फॉर्म्स ऑफ द गवर्नमेंट को डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसके अलावा किस कंट्री में क्या पार्टी सिस्टम है, किस तरह का गवर्नमेंट सिस्टम है, प्रेसिडेंट है तो अगर प्रेसिडेंशियल है तो प्रेसिडेंट कौन है, पार्लियामेंट्री सिस्टम है तो प्राइम मिनिस्टर को डिस्कस करेंगे, इलेक्शन किस तरह है और जो लेजिस्लेचर है वो उसका उसकी कंपोजिशन क्या है, ठीक है। तो वीडियो का स्टार्ट करते हैं। इसमें मैं 10 जो कंट्रीज़ हैं उनको डिस्कस करूंगी जो कि बीएस ऑनर्स के सिलेबस में भी शामिल हैं, इसके अलावा सीएसएस और पीएमएस के सिलेबस सिलेबस में भी शामिल है। तो ये जो डिस्कशन है ये बहुत ज़्यादा डिटेल्ड नहीं होगी क्योंकि एक क्विक Review है इन तमाम तर चीज़ों का। तो हम लोग अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास कंट्री जो है वो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। आपको पता है कि यहाँ पर प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, ठीक है। जो प्रेसिडेंट है वो हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी है और वो हेड ऑफ द स्टेट भी है, ठीक है। अब यहाँ पर फेडरल सिस्टम है। आपको पता है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की कितनी स्टेट्स हैं, फिफ्टी स्टेट्स हैं और यहाँ पर फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। पार्टी सिस्टम क्या है? पार्टी सिस्टम है यहाँ का बाय पार्टी सिस्टम है, डेमोक्रेटिक पार्टी है और दूसरी रिपब्लिकन पार्टी है। जो डेमोक्रेटिक पार्टी का सिंबल है वो है डोंकी और जो रिपब्लिकन पार्टी का सिंबल है वो है एलिफेंट, ठीक है। ये जिस तरह इंतखाबी निशान जिसको हम बोलते हैं ना वो, ठीक है। ये डी फॉर डोंकी याद रख लीजिएगा डेमो, डेमोक्रेटिक पार्टी का, और दूसरा खुद ही फिर याद हो जाएगा एलिफेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है जी प्रेसिडेंट कौन है। अभी जो करंट प्रेसिडेंट हैं यू यूएसए के वो हैं जो बाइडन और ये फोर्टी सिक्स्थ प्रेसिडेंट हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के। और इसके अलावा इनके बारे में ये है कि ये नाइन्टी इयर्स ओल्ड हैं, ये ओल्डेस्ट जो है प्रेसिडेंट हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के, ठीक है। ये कौन सी पार्टी से हैं? ये डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं। वाइस प्रेसिडेंट कौन है? अभी कमाला हारिस हैं और ये फोर्टी नाइन्थ वाइस प्रेसिडेंट हैं। इस तरह के क्वेश्चंस जो है वो पेपर में अक्सर पूछे जाते हैं, तो जब भी आप पेपर दें तो करंटली जो भी प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर चल रहा हो तो उसका आप जो नंबर है वो भी याद कर लिया करें। इलेक्शंस, अब यहाँ पर presidential इलेक्शंस जो होते हैं वो बेसिकली इलेक्टोरल कॉलेज के ज़रिए होते हैं, ठीक है। अगर हम लोग थ्योरी में देखें तो हम पढ़ते हैं कि जो अमेरिका का presidential election है वो डायरेक्ट है, लेकिन अगर प्रैक्टिस में देखा जाए तो ये डायरेक्ट नहीं है, ये इनडायरेक्ट है। लेकिन थ्योरी में क्योंकि डायरेक्ट है तो अगर क्वेश्चन इस तरह से आता है कि प्रेसिडेंट किस तरह इलेक्ट होता है तो हम लोग डायरेक्ट ही लिखेंगे, ठीक है। अब उसके बाद प्रेसिडेंट जो है ये फोर इयर्स के लिए इलेक्ट होता है और लेजिस्लेचर जो है वो इसकी बाईकैमरल है। जो लोअर हाउस है वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स है और जो अपर हाउस है वो है सेनेट, ठीक है।
हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के टोटल मेंबर हैं 435 और सेनेट के टोटल मेंबर्स हैं 100। तो इस तरह कांग्रेस के टोटल जो मेंबर्स बन गए वो बन गए 535। अक्सर लोग ये समझते हैं कि यही वाले जो मेंबर्स हैं इलेक्टोरल कॉलेज में शामिल होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। इलेक्टोरल कॉलेज एक अलग सिस्टम है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ presidential election के टाइम पर जो है वो मेंबर्स इलेक्ट होते हैं और ये 538 मेंबर्स होते हैं। इनका नंबर तकरीबन सेम है टू द कांग्रेस, जैसे अभी इसके 538 मेंबर हैं तो ये 535 मेंबर हैं, तो इस वजह से अक्सर ये कन्फ्यूजन हो जाती है कि क्या ये दोनों सेम चीज़ें हैं। नहीं, ये दोनों सेम नहीं है, ठीक है। कांग्रेस अलग है जो कि पार्लियामेंट है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, और इलेक्टोरल कॉलेज जो है ये एक अलग बॉडी है 538 मेंबर्स की, जिसका रोल सिर्फ और सिर्फ presidential election में है, ठीक है। तो ये था यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, उसका पार्टी सिस्टम और उसका लेजिस्लेचर। नेक्स्ट है हमारे पास यूके का। यूके का जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है वो है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, और यूके के पार्लियामेंट को मदर ऑफ द पार्लियामेंट्स भी बोलते हैं। वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है और ये यूनिट यूनिटरी सिस्टम है, ठीक है, फेडरल नहीं है, यूनिटरी है। पार्टी सिस्टम जो है इसका वो है बाई पार्टी सिस्टम, दो पार्टीज़ हैं, कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी। अभी जो करंट प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन उनका नाम है, वो कौन सी पार्टी से हैं? वो कंजर्वेटिव पार्टी से हैं। तो क्योंकि वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है तो ज़ाहिर है मोनार्क भी होगा। तो अभी फ़िलहाल जो है वो क्वीन एलिज़ाबेथ हैं और क्वीन एलिज़ाबेथ भी ओल्डेस्ट जो है सर्विंग मोनार्क है। और यूके का जो प्राइम मिनिस्टर है उसका टेन्योर कितना होता है ये बेसिकली बेस करता है on the pleasure of the monarch, ठीक है। इसका कोई कॉन्स्टिट्यूशन में फिक्स्ड टेन्योर नहीं लिखा हुआ, लेकिन एक कन्वेंशन समझ लें या मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो है फोर इयर्स तक प्राइम मिनिस्टर वहाँ का रहता है। जो लॉन्गेस्ट सर्विंग प्राइम मिनिस्टर हैं यूके के वो हैं रॉबर्ट वो रॉबर्ट वॉलपोल, और ये यूके के जो है वो पहले प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, और ये तकरीबन 20 साल तक रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद जी बाई कैमरल लेजिस्लेचर है। अपर हाउस जो है वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स कहलाता है और जो लोअर हाउस है वो कहलाता है हाउस ऑफ कॉमन्स, ठीक है। हाउस ऑफ कॉमन्स के तकरीबन 650 मेंबर्स हैं और जो अपर हाउस है इसकी कोई लिमिट नहीं है कि कितने मेंबर्स होंगे, ये चेंज होते रहते हैं, लेकिन करंटली जो है वो 772 मेंबर्स हैं, ठीक है। और इसके अलावा ये लाइफ लॉन्ग होते हैं, ठीक है। यहाँ पर सेवन टाइप्स के पीयर्स होते हैं, ये हेरिडिटरी बेस्ड है, ठीक है, ये जो अपर हाउस है यूके का। प्राइम मिनिस्टर जो है वो लोअर हाउस से सिलेक्ट होता है, ठीक है। जिस तरह पाकिस्तान का सिस्टम है ये सारा तकरीबन यूके वाला सिस्टम हमारा जो है हमने कॉपी किया हुआ है, ठीक है।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है जी स्विट्ज़रलैंड। स्विट्ज़रलैंड जो है उसका नाम हम लोग जैसे कि पढ़ते हैं स्विस कन्फेडरेशन, लेकिन अभी ये कन्फेडरेशन नहीं है। 1999 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके बाद से ऑनवर्ड्स जो है वो स्विट्ज़रलैंड अब फेडरेशन है, ठीक है। यहाँ फोर मेजर पार्टीज़ हैं जो कि Free Democratic Party, Social Democratic Party, Christian Democratic Party and जो फोर्थ वन है वो है स्विस पीपल्स पार्टी। अभी करंटली जो उनके हेड ऑफ द गवर्नमेंट हैं वो है बर्नर्ड पार्मलिन, और बर्नर्ड पार्मलिन जो हैं ये अभी हेड ऑफ द स्टेट हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये सीन यहाँ पर ये है कि जो वो स्विट्ज़रलैंड का प्रेसिडेंट होता है ना, वो बेसिकली उसको उसके लिए ये एक टर्म आपने नॉर्मली सुनी होगी, प्राइमस इंटर पेरिस, मतलब he is one amongst equals, ठीक है। उसके उसको उस तरह की पावर्स नहीं हासिल है जिस तरह की यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट को हैं या जिस तरह बाकी कंट्रीज़ के प्रेसिडेंट को हासिल होती है। He is first among the equals, उसको बाकी लोगों के बिल्कुल बराबर में जो है उसी तरह से डील किया जाता है, आम बंदा ही समझा जाता है बाकी लोगों के बराबर ही, ठीक है। अच्छा, अब ये unlimited non consecutive one year term के लिए जो है वो सिलेक्ट होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है जी बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, यहाँ पर भी अपर हाउस जो है इसका वो है 46 सीट्स का काउंसिल ऑफ द स्टेट्स, और जो लोअर हाउस है वो है 200 मेंबर्स पर बेस करता है, जिसको हम नेशनल काउंसिल कहते हैं, ठीक हो गया। अब यहाँ पर है जी डायरेक्ट डेमोक्रेसी, ठीक है, और यहाँ पर डायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है, इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी क्या है, इन सारी चीज़ों के ऊपर जो पॉलिटिकल टर्म्स हैं इनके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊँगी और इंशाल्लाह हम लोग उन सब चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है जी टर्की। टर्की में जो है प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी है, ठीक है, और टर्की जो है वो यूनिटरी है। यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम है। करंट जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं तैयब उर्दुगान और जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वो हैं फुआत ओक्ते, ठीक है। फाइव इयर्स के लिए प्रेसिडेंट जो है वो इलेक्ट होता है और जो इनकी लेजिस्लेचर है वो यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है, हमारे तरह बाई कैमरल लेजिस्लेचर नहीं है, यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है और इसको कहते हैं ग्रैंड नेशनल असेंबली और इसके टोटल मेंबर्स होते हैं सिक्स हंड्रेड, ठीक। और जो ग्रैंड नेशनल असेंबली है ये भी जो है वो फाइव इयर्स के लिए इलेक्ट होती है। फ्रांस फ्रांस का जो <clears throat> सिस्टम है वो है यूनिट, फ्रांस यूनिटरी स्टेट है, ठीक है, और यहाँ पर semi presidential government form of government है, ठीक है। मल्टी पार्टी सिस्टम है फ्रांस में और यहाँ पे अभी जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं इमैनुअल मैक्रोन और रिसेंटली जो इलेक्शंस हुए हैं इनमें दोबारा से इलेक्ट हुए हैं ये। Just a second, five year terms होती है प्रेसिडेंट की और इमैनुअल मैक्रोन जो हैं ये अभी रिसेंटली जो इलेक्शंस हुए हैं उनमें फाइव टर्म्स के लिए दोबारा से इलेक्ट हुए हैं, ठीक है। पहले जीन कास्टेक्स थे लेकिन अभी जो वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं एलिजाबेथ Borne, B O R N E, ठीक है। तो ये मेंशन कर लीजिएगा। ये नोट्स जब मैंने बनाए थे तकरीबन ये पाँच छः माह पहले के नोट्स हैं, तो उस वक्त जो थे प्राइम मिनिस्टर पिछली गवर्नमेंट में और थे, अभी एलिज़ाबेथ हैं। अच्छा जी, ये फाइव इयर्स के लिए इलेक्ट होते हैं and there is no fix term for the prime minister. अभी कॉन्स्टिट्यूशन में ये मेंशन नहीं है कि कितनी फिक्स्ड होगी प्राइम मिनिस्टर की टर्म, लेकिन जो प्रेसिडेंट है वो पाँच साल के लिए मुंतखब होता है। बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, जो लोअर हाउस है वो हमारे पार्लियामेंट में जिस तरह नेशनल असम्बली है, इनकी भी नेशनल असम्बली है, ठीक है। और जो अपर हाउस है वो सेनेट है और 348 इसके मेंबर होते हैं, लोअर हाउस के 577 डेपुटीज़ हैं। नेक्स्ट है जी यूएसएसआर, जो कि अब रशियन फेडरेशन बन चुका है। तो यहाँ सेमी प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट सिस्टम है। वैसे इनका प्रेसिडेंट बहुत स्ट्रॉन्ग है और कॉन्स्टिट्यूशनल रिपब्लिक है और फेडरेशन है ये, ठीक है। सिंगल पार्टी सिस्टम है, बाकी <clears throat> बाकी पार्टीज़ हैं लेकिन जो सिंगल जो Communist Party of the Soviet Union है ये इंतहाई स्ट्रॉन्गेस्ट पार्टी है। जिस तरह यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी कुछ अदर पार्टीज़ हैं लेकिन two parties are very strong, इसीलिए उसको भी बाई कैमरल कहा जाता है, क्योंकि बाकी जो पार्टीज़ हैं उनमें से आ, मेरे ख़्याल में पिछले कई साल से या शायद में में भी कोई पार्टी जो है और हुकूमत में आई ही नहीं है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर भी है, सिंगल पार्टी सिस्टम इसको कहा जाता है, Communist Party of the Soviet Union. President जो करंटली हैं वो हैं पुतिन और जो प्राइम मिनिस्टर हैं यहाँ पर वो हैं मिखाइल मिशुस्तिन। ठीक हो गया। He had to maintain the confidence of the president for at least six year terms. इसकी जो पार्लियामेंट है वो है डुअल, ठीक है, बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, और जो लोअर हाउस है वो है स्टेट डूमा, 450 मेंबर्स हैं इसके। जो अपर हाउस है वो है फेडरेशन काउंसिल, ठीक है, और इसके 166 मेंबर्स हैं। तो सेमी प्रेसिडेंशियल सिस्टम हो गया, फेडरेशन है, सिंगल पार्टी है, प्रेसिडेंट पुतिन है, माइकल मिस्टुशिन जो है वो मिशुस्टिन जो है वो प्राइम मिनिस्टर हैं। रशियन प्रेसिडेंट छः साल के लिए इलेक्ट होता है और जो प्राइम मिनिस्टर है उसकी कोई लिमिट नहीं बताई गई, लेकिन छः साल तक के लिए उसको इलेक्ट नॉर्मली किया जाता है। बाकी बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है ईरान। ईरान में आपको पता है थियोक्रेटिक स्टेट है, थियोक्रेसी है और यूनिटरी सिस्टम है, पार्लियामेंट्री है, यहाँ पर मल्टी पार्टी सिस्टम है और फ़िलहाल जो सुप्रीम लीडर हैं वो हैं अली खुमेनाई और जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वो हैं इसहाक जहांगीरी। टू कंसेक्यूटिव टर्म्स के लिए जो है and one non consecutive term के लिए जो प्रेसिडेंट है इलेक्ट होता है, ठीक है। लेकिन जो सुप्रीम लीडर है वो हैं अली खुमेनाई और वाइस प्रेसिडेंट इसके कौन हैं, इसहाक जहांगीरी। Ebrahim Raisi जो है थोड़ी सी यहाँ पे मिक्सचर सा बन गया। Ebrahim Raisi इनके प्रेसिडेंट हैं और जो वाइस प्रेसिडेंट हैं वो हैं इसहाक जहांगीरी, जो सुप्रीम लीडर हैं वो हैं अली खुमिनाई, ठीक है। टू कंसेक्यूटिव टर्म्स के लिए वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट ये इलेक्ट होते हैं, ठीक है। जो इनका लेजिस्लेचर है वो है मजलिस शुराई कहलाता है, वो इस्लामिक कंसल्टेटिव असम्बली यूनिकैमरल है और इसके टोटल मेंबर्स हैं 290। नेक्स्ट है हमारे पास चाइना। चाइना रिपब्लिक है, यूनिटरी है, हेड ऑफ द स्टेट इसका प्रेसिडेंट होता है, सिंगल पार्टी सिस्टम है, यहाँ पर पार्टी सिस्टम जो है वो सिंगल पार्टी सिस्टम है। शी जिनपिंग अभी इनके प्रेसिडेंट हैं और Li Keqiang is the premier और unlimited five year terms for the president and five year terms since 2018 constitutional reform. Constitutional reform 2018 में सेट की गई थी कि जो प्रेसिडेंट है वो फाइव ईयर्स के लिए इलेक्ट होगा। The National People's Congress of People Republic of China, ये यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है और इसमें अराउंड कितने मेंबर्स हैं, 2980 मेंबर्स हैं, ठीक है। वीडियो में कुछ एक दो जगह पर मेरे से गड़बड़ हो गई है तो वो मैं इंशाल्लाह ज़रूर डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, जो स्टेटिस्टिक्स जो है वो आगे पीछे हुए हैं, ज़्यादा नहीं। ये यहाँ पर जो ईरान का हमने डिस्कस किया ना, ये प्रेसिडेंशियल टर्म और वाइस प्रेसिडेंशियल टर्म, इसमें कुछ थोड़ी सी गड़बड़ मुझे लग रही है, ये मैं ज़रूर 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 डिस्क्रिप्शन में ऐड करूँगी, तो आपने वो ज़रूर देखना है, ठीक है, ताकि किसी भी मिसकॉन्सेप्शन से जो है वो बचा जा सके। और अगर आप आपको फ़ील हो कि कहीं और भी मिस्टेक हुई है तो काइंडली वो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। अदरवाइज़ मेरी पूरी कोशिश है कि ये जो नोट्स हैं इनको बड़ा केयरफुली बनाया जाए, क्योंकि ये परमानेंटली फिर वीडियो यूट्यूब पर रहनी होती है तो फिर कोई भी जो है मिसकॉन्सेप्शन ना हो, ठीक है। नेक्स्ट है जी इंडिया। इंडिया में भी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, हेड ऑफ द स्टेट जो है वो प्रेसिडेंट है और जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट है वो प्राइम मिनिस्टर हैं। Federal form of the government है और वहाँ पर भी हमारे तरह खिचड़ी पकी हुई है, मल्टी पार्टी सिस्टम है, ठीक है। करंट जो प्रेसिडेंट है इंडिया के वो हैं रामनाथ कोविंद, जिनको जिस तरह हमारे प्रेसिडेंट को कोई नहीं जानता होता, इसी तरह उनके प्रेसिडेंट का भी कोई इतना ख़ास रोल नहीं होता, लेकिन प्राइम मिनिस्टर को हर बंदा ही जानता है, Narendra Modi is the prime minister. पाँच साल के लिए ये जो है वो इलेक्ट होते हैं और प्रेसिडेंशियल टर्म भी फाइव इयर्स है, ठीक है। इंडिया का जो बाई कैमरल जो लेजिस्लेचर है वो बाई कैमरल है। लोअर हाउस जो है वो लोकसभा है, 543 मेंबर्स होते हैं इसमें, और जो अपर हाउस है वो है राज्यसभा, इसमें 245 मेंबर्स हैं, ठीक है। सिमिलरली पाकिस्तान का जो सिस्टम है, फॉर्म ऑफ द गवर्नमेंट है, वो federal form of the government है और parliamentary form of the government है और ये फेडरल स्टेट है। यहाँ पर भी मल्टी पार्टी सिस्टम है और प्रेसिडेंट जो हैं हमारे वो हैं आरिफ अलवी, डॉक्टर आरिफ अलवी। और जो प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान साहब, अभी तो उनको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए रिमूव कर दिया गया। और करंट जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं जी शहबाज शरीफ। टू कंसेक्यूटिव टर्म्स के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हो सकते हैं और पाँच साल इनका टेन्योर है, ठीक है। हमारा भी जो है वो बाई कैमरल लेजिस्लेचर है और जो लोअर हाउस है नेशनल असम्बली है, अपर हाउस जो है वो सेनेट है। अभी जो अमेंडमेंट की गई है उसके अकॉर्डिंग सेनेट के मेंबर्स को भी कम किया गया है, 96 मेंबर्स कर दिए गए हैं। ये जब कंप्लीट कॉम्पोजिशन आ, आ जाएगी वेबसाइट पे तो फिर मैं इंशाल्लाह वो भी डिस्कस करूँगी। तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया कि किस कंट्री में कौन सा प्रेसिडेंट है, कौन सा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, कौन सा प्राइम मिनिस्टर है और किस तरह लेजिस्लेचर है, इलेक्शन किस तरह से है। तो ये एक क्विक रिव्यू था। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो में कोई भी मिस्टेक आपको लगा कि है तो वो मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल then take care. अल्लाह हाफिज़।